Hello everyone, welcome back to my channel in another video. दोस्तों, आज का ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है जो कि डिप्सार में एडमिशन लेने की सोच रहे हैं और फॉर्म को फिलअप कर चुके हैं। देखिए, यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ कि एक साथ आप लोग दो फॉर्म कैसे, मतलब दो कोर्स कैसे फिल कर सकते हो। कहने का मतलब क्या है, आप लोग सबसे पहले इसका मतलब समझिएगा। देखिए, पहले क्या था, पहले मीन्स कि इसके पिछले ईयर क्या था कि जैसे आप लोग फॉर्म को फिल करते थे तो आपको उसमें कोर्स चूज़ करने के लिए नहीं आता था, ठीक है। अगर आपको डी फार्मा करना है, ठीक है, या तो आपको बी फार्मा करना है, या तो आपको BPT करना है, तो ये सारे कोर्स के लिए जो है पहले पहले से ऑप्शन नहीं आता था। आपको एक Form Fill करते थे और लास्ट में आपको प्रेफरेंस फिल करने का ऑप्शन मिलता था। लेकिन इस बार क्या हुआ है, इस बार इन्होंने पूरा का पूरा अलग सिस्टम कर दिया है। देखिएगा ज़रा, जैसे आप लोग फॉर्म को फिल करते हो ना, तो आप कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखता है। पहला ऑप्शन जो मिलता है उसमें ये मिलता है बी फार्मा BPT। ये देखिए, पहला जो ऑप्शन मिलता है वो मिलता है B pharma, D pharma, B pharma Ayurveda, BPT। कहने का मतलब क्या है, अगर आपने पहले ऑप्शन से फॉर्म को फिल किया होगा और आपके परसेंटेज अगर कम होंगे, ठीक है, तो आपको मिलना रहेगा तो B pharma, D pharma, B pharma Ayurveda, BPT, इन चारों में से अगर कोई कोर्स मिलना रहेगा तो मिल जाएगा। अगर आप लोग चाहते होगे कि उस टाइम आप लोग कोर्स को चेंज कर लो और चाहे आप लोग B M L T, D M L T या बी बी ए में एडमिशन ले लो, तो आप लोग नहीं ले पाओगे, ठीक है। इस साल से आप लोग नहीं ले पाओगे। पहले ये सिस्टम नहीं था, पहले आप लोग ले सकते थे। तो यहाँ पर देखिएगा, जैसे आप लोग, मैं एक चीज़ बता दूँ कि जैसे आप लोग फॉर्म को फिल कर लेते हो ना, जैसे आप लोग फॉर्म को, एक फॉर्म को फिल कर लिए हो, जैसे मैंने एक अपने कैंडिडेट का एक Form Fill किया है, खुद मैंने अपने थ्रू फॉर्म को फिल किया था, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, ये ओबीसी कैंडिडेट है, इसका मैंने Form Fill किया था। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो Form Fill हुआ है वो B pharma, D pharma, B pharma Ayurveda, BPT। अगर इनके मेरिट के बेसिस पे इन चारों में से मिलना रहेगा तो कोई भी मिल सकता है। लेकिन अगर ये चाहते हैं कि मैं B M L T, D M L T में एडमिशन लूँ या तो B S C honours biomedical science में, तो इनके लिए दूसरा Form Fill करना पड़ेगा, ठीक है। वो कैसे फिल करना पड़ेगा आप लोग समझिएगा ज़रा। जैसे आप लोग लॉगिन करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन होता है, ठीक है। आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर माई एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग माई एप्लीकेशन पर क्लिक करते हो तो आपके सामने डैशबोर्ड ओपन होकर आ जाता है, ठीक है। अब इस डैशबोर्ड के अंदर आप लोग देख पा रहे होंगे, जब आप लोग एक फॉर्म कंप्लीट कर लिए होंगे, यहाँ पर देखिए तो एक फॉर्म कंप्लीट कर लिए होंगे और पेमेंट कर दिए होंगे, तो यहाँ पे आपके सामने दूसरा जो है ऑप्शन खुल जाएगा, फॉर एडिंग न्यू एप्लीकेशन, ठीक है। मतलब क्या है कि आप लोग दूसरे अगर कोर्स को फिल करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना होगा और प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। ओके दोस्तों, जैसे आप लोग प्रोसीड करेंगे ना तो आपके सामने जो है सेम वही प्रोसीजर आ जाएगा जैसे आपने पहला Form Fill किया था।
उसके बाद से आप लोग इसको क्लिक करके और ऐड द कोर्स करेंगे तो यहाँ से आप लोग अपने प्रेफरेंस को फिल कर पाएंगे, ठीक है। अगेन आपको एक हज़ार रुपये का यहाँ पर पेमेंट करना रहेगा, आप लोग एक चीज़ ध्यान रख लेना, ठीक है। चलो तो ये इन्फॉर्मेशन है। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं, आप में से कोई ऐसे इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं जो कि मुझसे डायरेक्टली जुड़ करके फॉर्म को फिल करवाना चाहते हैं तो आप लोग सिंपली इस नंबर पर तिरानवे दस बहत्तर तिरासी और थर्टी सेवन, ठीक है, सॉरी थर्टी सेवन, यानी कि nine three one zero seven two eight three and three seven, लास्ट में थर्टी सेवन है, ठीक है। इस पर आप लोग डायरेक्टली मुझे मैसेज कर सकते हो, आपका Form Fill कर दिया जाएगा। और आप में से कोई भी अगर स्टूडेंट की कोई क्वेरीज रहती है तो आप लोग सिंपली क्या करना, मेरी वेबसाइट पे आना W W W dot pharma view online dot com, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद आपकी जो भी क्वेरीज हैं आप लोग नीचे की तरफ जैसे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो होगा मैसेजिंग का। देखिए इस कॉर्नर में आपको एक मैसेजिंग का ऑप्शन शो हो जाएगा, ठीक है। तो इस मैसेज वाले ऑप्शन पे आपको क्या करना है दोस्तों, इस मैसेज वाले ऑप्शन पे आपके आपको मैसेज करना है। जैसे आप लोग मैसेज करोगे आपको इंस्टेंट दस से बीस मिनट में रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है। फ़ोन नंबर पे मैसेज आपको केवल Form Fill कर लिए करना है और कोई क्वेरीज होगी तो आपको फ़ोन नंबर पे रिप्लाई नहीं मिलेगा, ठीक है दोस्तों। आप लोग यहाँ पे आकर अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हो। बाकी कोई कमेंट है, कोई भी आपके सुझाव है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपने क्वेरीज को पूछ सकते हो, मैं पूरी पूरी तरीके से उसको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे ऐसे एक शानदार और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।